अब हमारा फोकस अदानी ग्रुप पर है। जैसे कि हमने शो की शुरुआत में ही मेंशन किया था, ये जो पूरा स्पेस है बजिंग है और लाल निशान में रंगा हुआ है। कोई भी स्टॉक आप उठा के देख लीजिए इस ग्रुप में डेढ़ से तीन, साढ़े तीन परसेंट की गिरावट यहाँ भारी भरकम आज एविडेंट हो रही है। तो क्या कारण है इस तरह की प्रेशर का और अदानी ग्रुप पर कुछ नए आरोप भी सामने आ रहे हैं? पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी वरुण हमारे साथ जुड़ चुके हैं। वरुण, वैसे तो ये पूरा ही स्पेस सुर्खियों में रहा है, आज ऐसा क्या हुआ है कि इतनी भारी पिटाई यहाँ पर देखने को मिली है?
डेफिनेटली।
कौन से नए आरोप यहाँ बताए जा रहे हैं?
तो डेफिनेटली आज एक नया आरोप है और किसी नए इंसान की तरफ से या फिर किसी नए ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से अब ये आरोप लगाया गया है। हमें याद है कि हिंडनबर्ग का जब आरोप आया था उसके बाद क्या हुआ था।
हाँ।
अब दरअसल अगर आप देखेंगे तो organise crime and corruption reporting project, ये बेसिकली अगर आप देखेंगे तो एक नेटवर्क है इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जो रहते हैं उनका, और उन्होंने दरअसल अब अदानी ग्रुप पे आरोप लगाया है। और आरोप क्या है? दरअसल आरोप ये है कि अदानी परिवार के लोग जो है वो अलग-अलग फंड के जरिए अदानी ग्रुप की कंपनियों में पैसे लगा रहे थे और इसके बारे में पब्लिक शेयर होल्डिंग में नहीं बताया गया, ये आरोप है। तो बेसिकली ये कह रहे हैं कि मॉरिशस का कुछ फंड था, एक ग्लोबल अपॉर्चुनिटी फंड था, उसके दो लोगों को अगर आप देखेंगे तो वो दरअसल विनोद अदानी के संबंध में थे, कहीं ना कहीं उनसे रिलेटेड थे और वो दरअसल अदानी ग्रुप की कंपनियां जो है उनमें पैसे लगा रहे थे। आपको याद होगा इसके पहले भी हिंडनबर्ग की जब रिपोर्ट आई थी तो गौतम अदानी के बड़े भाई विनोद अदानी, उनका नाम सामने आया था। और फिर से अब जब organise crime and corruption reporting projects ने ये आरोप लगाया है तो इसमें भी विनोद अदानी का नाम सामने आ रहा है। और ये कह रहे हैं कि बेसिकली ये फंड्स के जो लोग हैं वो विनोद अदानी को रिलेटेड थे और कहीं ना कहीं पैसा जो है यहाँ वहाँ से घुमा के फिर से एक बार अदानी ग्रुप स्टॉक्स में लगाया जा रहा था और इसके बारे में लोगों को नहीं बताया गया, पब्लिक शेयर होल्डिंग में इसके बारे में नहीं बताया गया, ये आरोप जो है वो लगा रहे हैं। हालांकि अदानी ग्रुप ने इस पर सफाई दी है, इनका कहना है, इन्होंने पूरी तरह से खंडन किया है इस पूरी रिपोर्ट का और इनका कहना है कि फिर से एक बार अदानी ग्रुप के शेयर को टारगेट करने के लिए यहाँ कोशिश की जा रही है, उसमें मुनाफा कमाने की कोशिश की जा रही है। आपको याद होगा हिंडनबर्ग की जब रिपोर्ट आई थी वो तो एक शॉर्ट सेलर थे और उसके बाद उन्होंने रिपोर्ट निकाली, उसके बाद किस तरह की कमाई उन्होंने की थी। तो फिर से अदानी ग्रुप यही आरोप लगा रहा है कि फिर से यहाँ पे शॉर्ट सेलर्स हमारे कंपनी को, हमारे स्टॉक्स को टारगेट कर रहे हैं और इसके लिए उन्होंने इस रिपोर्ट का खंडन किया है।
हम्म तो एक के बाद एक करके कुछ नए नए आरोप सामने निकल कर आ रहे हैं, कुछ कुछ नए नए खुलासे यहाँ पर होते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये वन ऑफ द रिपोर्ट ये पहली बार इस प्रकार की रिपोर्ट निकल कर आई है।
इस, हाँ, इस प्रकार की इनके तरफ से एटलीस्ट पहले बार रिपोर्ट निकल के आई है। इसके अलावा तो अगर आप देखेंगे तो काफ़ी सारी रिपोर्ट्स निकल के आई, खासकर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट निकल के आई।
हिंडनबर्ग तो खैर
और अगर आप देखेंगे तो इस रिपोर्ट को भी हिंडनबर्ग ने ट्वीट कर दिया है।
okay, of course, but of course.
Yes.
So चलिए, तो यहाँ पर मामला कुछ गहराता हुआ नजर आ रहा है और अब ये कहाँ तक खिंचता हुआ दिखाई देता है, किस तरह का इम्पैक्ट होगा, ये अब यहाँ से देखने वाली होगी बात। बहरहाल थैंक यू वरुण, वो पूरी डिटेल दर्शकों के सामने रखने के लिए।